Graphic teaching art में आपका स्वागत है। अब मैं क्या करता हूँ, InDesigning में फाइल में गए कंट्रोल एंड डॉक्यूमेंट्स, मैंने एक न्यू पेज लिया इस तरीके से। फाइल में जाके मैं आपको पिछली वीडियो में मैंने यहाँ तक बताया था क्लोज। आप क्या करते हो, अपने पेज को क्लोज कर सकते हो। जैसे जो चीज़ हम यहाँ से क्लोज करते हैं वही चीज़ आप बाहर से कर सकते हो, अंदर से कर सकते हो। तो जैसे मैंने किया क्लोज तो ये क्लोज हो जाएगा पेज। फाइल में गए कंट्रोल एंड मैंने किया डॉक्यूमेंट्स, तो एक नया पेज आप यहाँ से ले लेके आ सकते हैं। फाइल में गए, हमने किया यहाँ जाके इसमें कि जैसे सेव, सेव एस, मैंने इसमें आपको बेसिक वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट में भी बताया था, तो इसमें भी मैं बता रहा हूँ कि सेव एस आप एक ही फाइल को अलग-अलग नाम से सेव कर सकते हैं। सेव का काम हमारा होता है कि उसी फाइल को आप बार-बार अलग-अलग नाम ना दे के उसी को सेव कर सकते हैं। जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, हम क्या करते हैं, जैसे मैंने यहाँ एक रेक्टेंगल लिया, आप फाइल में गए, मैंने किया सेव एस, आप सेव एस करते हैं। मैंने किया डेस्कटॉप पे क्लिक, आप यहाँ कोई भी नाम दे सकते हैं। तो जैसे मैंने पी के नाम से ये फाइल सेव कर दी इस तरीके से। सेव करने के बाद अब मैं इसमें और कुछ काम करना चाहता हूँ इस तरीके से, तो अगर मुझे इसको अलग नाम से सेव ना करके उसी फाइल में सेव करना है तो आप करेंगे कंट्रोल एस सेव, तो ये सेव हो जाएगा। उसी फाइल में आप इसको सेव कर सकते हैं। तो एक नया नाम देने के लिए आप सेव एस का यूज़ कर सकते हैं। चेक इन, अगर कोई पुराने वर्जन की फ़ाइल है, जैसे पेज मेकर की, क्वार्क की कोई फ़ाइल है, तो वो ये बताता है कि हम कौन से सॉफ्टवेयर से उसको लेके आए हैं, कौन से वर्जन से हम लेके आए हैं, उसकी इंफॉर्मेशन ये हमें देता है। सेव ए कॉपी, एक डुप्लीकेट कॉपी को सेव करता हुआ ये बनाता है। जैसे मैंने अभी पी के नाम से सेव करा था तो ये save a P copy show कर देगा, मतलब एक डुप्लीकेट कॉपी बना के दे देगा इसकी। और एक इसका यूज़ ये भी है आपका कि अगर आप इसको सेव करते हो तो ये एक ही स्टेप को सेव करेगा। या जैसे कि अगर मैं यहाँ एक दो रेक्टेंगल और बना देता हूँ तो ये दो रेक्टेंगल को सेव ना करके ओनली चार रेक्टेंगल को ही सेव कर पाएगा, क्योंकि ये only one step one copy save करता है। इसके बाद आपका चलता है Revert. अब ये शो नहीं कर रहा। Revert का काम होता है जितना मैटर हमारा सेव है उतना ये काम करता है। तो जैसे मैंने यहाँ एक रेक्टेंगल लिया इस तरीके से, काफ़ी सारे रेक्टेंगल ले रख ले रखा हूँ। तो ये जैसे फाइल पहले से सेव है तो फाइल में गए, आपने किया Revert, तो जितना मैटर सेव है उतना वापस आ जाएगा ये इस तरीके से। तो Revert का काम है जितनी फाइल हमारी सेव है उतना वापस लाने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। जब तक फाइल सेव ना हो जब तक ये शो नहीं करेगा। तो इसके लिए हमें फाइल को सेव करना ज़रूरी होता है। तो आज ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं। धन्यवाद।